Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की pick a card reading है और आज हमारा टॉपिक है आपके पर्सन की ट्रू फीलिंग्स और intentions क्या हैं आपके लिए। सो, वो कैसा फील करते हैं आपके लिए और उनका क्या इरादा है फ्यूचर को लेकर, ये हम जानेंगे। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, ये रीडिंग सबके लिए ओपन है। सो, आप इसको मेल के लिए देख सकते हैं, फीमेल के लिए और सेम जेंडर के लिए भी। ये बिल्कुल timeless रीडिंग है, जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो अब हम स्टार्ट करते हैं। आपके पास तीन ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर वन है A to I, option number two है J to R, option number three है एस टू जेड। इन तीनों में से जहाँ पर आपका या आपके पार्टनर का नेम इनिशियल आता है, यानी नाम का पहला लेटर, उसी में आपकी रीडिंग है। जिन लोगों को ऑब्जेक्ट से सिलेक्ट करने की आदत है उनके लिए तीन डायमंड्स हैं। सो ऑप्शन नंबर वन है ये green diamond, option number two है blue diamond and option number three is red diamond. So तीनों में से आपको जो पसंद है आप सिलेक्ट कर लीजिए। टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन में है, स्किप करके आप अपना आंसर देख सकते हैं। अगर आप दो देखना चाह रहे हैं, तीनों देखना चाह रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे आपकी इंटुइशन आपको गाइड करती है वैसे आप सिलेक्शन कीजिएगा। मैं स्टार्ट करूंगी ऑप्शन नंबर वन से। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन यानी कि ए टू आई सेलेक्ट किया है ग्रीन डायमंड के साथ, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की ट्रू फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं और उनकी intentions क्या हैं। सो, सबसे पहले हम आपके पर्सन की ट्रू फीलिंग्स देखेंगे और फिर उनकी intentions ऑरिकल्स में देखेंगे। सो, सबसे पहला कार्ड है हमारे पास सिक्स ऑफ सोर्ड्स, फिर है the star, strength, eight of swords. So eight किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, ये डबल एट है। फिर है हमारे पास the hermit, six of cups, so double six भी किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, द मैजिशियन, और फिर है एस ऑफ पेंटिकल्स। सो यहाँ पर double six double eight, I feel कि आप दोनों एक दूसरे को मिरर कर रहे हैं। ये सोल मेट कनेक्शन मुझे लग रहा है, ट्विन फ्लेम कनेक्शन भी हो सकता है, दो इन्फिनिटी सिम्बल्स हैं। सो डेफिनेटली I feel कि कुछ लोगों के लिए ये ट्विन फ्लेम या सोल मेट कनेक्शन है। ये बहुत डीप कनेक्शन है, बहुत स्पिरिचुअल कनेक्शन है।
आ, ये भी मुझे फ़ील हो रहा है कुछ लोगों के लिए कि लेस कांटेक्ट चल रहा है या फिर नो कांटेक्ट चल रहा है। इस वक्त आप लोगों का कनेक्शन रुका हुआ है, स्टक है, आ, कोई चेंज नहीं इसके अंदर आ रहा है। सो, ये इंसान, इनकी ट्रू फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं? सो, ये इंसान आपसे ट्रूली बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं, आपसे एक बहुत आ, आप कह लें कि एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन ये इंसान फील करते हैं, बहुत ज़्यादा लगाव, बहुत ज़्यादा प्यार इन्हें आपसे है। ट्रू लव की वाइब्स आ रही हैं मुझे। सो ये इंसान ट्रूली आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, मुझे ये फील हो रहा है। इस वक्त ये इंसान आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। आपके साथ जो इनकी मेमोरीज़ थी, जो वक्त इन्होंने बिताया, उसको ये इंसान बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। सो, इस वक्त ये इंसान बहुत ज़्यादा विदिन जा रहे हैं। I also feel कि आपकी वजह से इनकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग चल रही है। I also feel कि ये इंसान जब आपकी ज़िंदगी में आए तो आपने बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली ग्रो किया, मे बी आपकी भी स्पिरिचुअल अवेकनिंग चल रही है, आप लोग स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहे हैं। सो ये कनेक्शन uh, कोई भी और कनेक्शन होने के अलावा बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल कनेक्शन है और ये कनेक्शन, इसका ख़ास मकसद आप लोगों को आ, कुछ सिखाना है, आपको स्ट्रॉन्ग करना है, आपको स्पिरिचुअली ग्रो करना इसका मकसद है। <clears throat> सो I feel कि ये एक ऐसा कनेक्शन है आप दोनों की ज़िंदगी में जिसका असर मैं डेफिनेटली ये कहना चाहूँगी कि उम्र भर रहेगा, जो याद आप दोनों को उम्र भर रहेगा, जिसका बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा आप लोगों की ज़िंदगी पर। मे बी इस वक्त आपको ऐसा फील हो रहा हो कि ये बड़ा मुश्किल है, ये अच्छा नहीं है, इस कनेक्शन ने आपको तकलीफ़ दी है, वॉट एवर, इस तरह से कुछ भी आपको हो सकता है कि इस प्रेजेंट टाइम में फ़ील हो रहा हो, बट वक्त गुजरने के साथ आपको पता चलेगा कि ये कनेक्शन आपकी ज़िंदगी में कितनी चेंजिंग लेकर आया है, कितनी बेहतरी लेकर आया है और इस कनेक्शन की वजह से आप अप, अपना बेहतर वर्जन बने हैं, आप एक बेहतर इंसान बने हैं इस कनेक्शन की वजह से। सो I do feel कि ये कनेक्शन आपको बहुत बहुत ज़्यादा कामयाबी देगा अपने आप में। कामयाबी सिर्फ ये नहीं कि आप फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा पैसा आप कमा रहे हों, बहुत बड़ा घर आ जाए, ये भी कामयाबी है, इसमें भी कोई शक नहीं। बट I also feel कि कुछ चीज़ें जिनसे आप डरते हों उनको ओवरकम करना, अपने फियर्स को ओवरकम करना भी कामयाबी है। अपने आप को समझना भी एक बहुत बड़ी कामयाबी है। और समटाइम्स हम अपने आप को ही नहीं समझ पाते कि हमें एग्जैक्टली क्या चाहिए, हमें एग्जैक्टली ज़िंदगी में क्या करना चाहिए, हमें क्या चाहिए, हमारा लाइफ पर्पस क्या है। ये चीज़ें जान लेना ही समटाइम्स बहुत बड़ी कामयाबी होती है। <clears throat> बल्कि मैं समटाइम्स नहीं कहूँगी, मैं हमेशा ये कहूँगी कि अपने आप को समझ लेना, अपने इमोशंस पर ग्रिप हासिल कर लेना और हमारे अपने लिए क्या बेहतर है उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर लेना, अपनी इंटुइशन को फॉलो करना, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। ये बहुत बड़ा आप कह लें कि ये बड़ी अचीवमेंट है, ये बहुत बड़ी। सो आई फील कि ये कनेक्शन बहुत ज़्यादा डीप है। ये इंसान आपके साथ एक बहुत डीप सोल कनेक्शन फील करते हैं और शेयर करते हैं। ये हमेशा आपको याद रखते हैं अपनी यादों में, चाहे आप इस वक्त साथ हों या ना हों, लेकिन ये इंसान बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोचते हैं और ये लिटरली ये सोचते हैं कि आप इनके लिए ये स्टार हैं, आप इनकी ज़िंदगी की लाइट हैं, आप इनकी ज़िंदगी की होप हैं। आप बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हैं उन्हें, आप उनकी मोटिवेशन हैं। मे बी आप जब इनकी ज़िंदगी में आए तो बिल्कुल भी इनको मोटिवेटेड फील नहीं हो रहा था, बहुत लो सी चल रही थी ज़िंदगी, और जब आप आए तो इनकी ज़िंदगी में लाइट भर गई, इनकी ज़िंदगी में होप आ गई, इनकी ज़िंदगी कलरफुल हो गई आपके आने से। सो आपने बहुत बड़ा इम्पैक्ट डाला है इनकी ज़िंदगी पर और बहुत पॉजिटिव। और ये इंसान बहुत ज़्यादा आपसे अटैच्ड हैं, ये इंसान आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। सो यहाँ पर स्टार साइंस मैं बताना भूल गई थी, लियो, एक्वेरियस, वर्गो यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं और वैसे तो सारे ही स्टार साइंस हैं, लेकिन ये सारे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। सो मैं हमेशा आपसे ही कहती हूँ कि रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस, अगर एनर्जी आपसे मैच हो रही है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। स्टार साइंस पर आपने फोकस नहीं करना, एनर्जी पर करना है। सो आई फील कि ये इंसान इस वक्त बहुत ज़्यादा स्टक हैं और स्टक आपके ऊपर हैं। <clears throat> मुझे ये महसूस नहीं हो रहा कि ये इंसान आपसे दूर जाना चाहते हैं या आपके बारे में कोई कॉम्प्लिकेटेड इनकी थॉट्स हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये इंसान बहुत क्लियर है कि इन्हें आपसे प्यार है और ये आपके साथ चलना चाहते हैं लॉन्ग टर्म, और इन्हें कोई कन्फ्यूजन नहीं है इस बारे में। आ, अगर आप लोगों की इस वक्त सेपरेशन चल रही है, कोई भी अगर चैलेंज आप लोग फेस कर रहे हैं, वो बहुत टेम्परेरी है, वो चैलेंज ख़त्म हो जाएगा। ये कनेक्शन मुझे एक बड़ा हेल्दी कनेक्शन नज़र आ रहा है और इसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और ये इंसान भी बहुत ज़्यादा पोटेंशियल देख रहे हैं इस कनेक्शन में। ये इंसान आपको लेकर परेशान नहीं है, बल्कि ये ये सोचते हैं कि आप इनकी होप हैं, आप इनका परफेक्ट मैच हैं और ये इंसान आपको कभी भी नहीं खोना चाहते। ये इंसान आपको खोने से डरते हैं, आई फील। सो इन दो कार्ड्स के साथ आई फील कि ये इंसान आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में, आपको कुछ ऑफ़र करना चाहते हैं, आपके साथ एक स्टेबल, एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन बनाना चाहते हैं, एक स्टेबल फाउंडेशन बनाना चाहते हैं, आपके साथ ट्रू होना चाहते हैं, आपसे झूठ नहीं बोलना चाहते। सो, ये तो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव रीडिंग है एंड आई फील कि बहुत ही ज़्यादा ये कनेक्शन आप लोगों का डीप है। सो, उनकी intentions क्या हैं? हमारे पास है प्रेयर, फिर है हमारे पास कंप्लीशन। सो मे बी ये इंसान अपनी ज़िंदगी में <clears throat> कुछ चेंज करना चाहते हैं, घर चेंज करना चाहते हैं, कुछ चेंज करना चाहते हैं। <clears throat> With the completion I also feel इस इमेज को अगर हम देखें मे बी लिटरली किसी की फैमिली में डेथ हुई है। सो ये स्पेसिफिक मैसेज सबके लिए नहीं होगा। बट उसके अलावा I feel कि शायद आपके पर्सन अपनी ज़िंदगी में कुछ चेंज लेकर आ रहे हैं और वो हमेशा ये चाहते हैं कि आप उनके लिए दुआ करें, उन्हें आपकी दुआओं की ज़रूरत है। एंड I also feel कि ये इंसान आपके लिए भी बहुत ज़्यादा दुआ करते हैं। फिर है हमारे पास a change in a wind, इसका नंबर ट्वेल्व है। सो चेंज, यस, कुछ ना कुछ चेंज आ रहा है उनकी ज़िंदगी में। फिर है हमारे पास सोलमेट्स, वाओ, नंबर फोर्टी वन है। सो आई डेफिनेटली फील कि ये इंसान ये फील करते हैं कि इनके दिल की जो चाबी है वो आपके पास है, इनकी फीलिंग्स की, आप इनके दिल को ओपन अप करते हैं और आप इनके जितने क्लोज़ हैं उतना क्लोज़ कोई भी नहीं है इनके, और उनकी सेंसिटिविटी को आप फील करते हैं, उनकी सेंसिटिव साइड को, उनको डीपली आप जानते हैं और कोई नहीं जानते। मे बी वो आपसे ही कहना चाहते हैं कि जितने आप उनके क्लोज़ हैं उतना कोई भी कभी भी नहीं आया है। फिर है हमारे पास पेशेंस। फिर है सिक्स्थ चाक्रा जो कि है थर्ड आई चाक्रा, नंबर फोर्टी है इसका और इसका सिक्सटीन है। फिर है हमारे पास release your ex, the time has come to clear your energy. So I feel कि ये ख़ास तौर पर एनर्जी के बारे में ही है कि शायद आपके पर्सन नेगेटिव एनर्जी को, ओल्ड एनर्जी को निकालना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी से, एक फ्रेश न्यू स्टार्ट करना चाहते हैं आपके साथ, या तो फ्रेश न्यू स्टार्ट करना चाहते हैं, या फिर with this card I again I feel कि जैसे वो अपना घर चेंज करना चाह रहे हों, जॉब चेंज करना चाह रहे हों, कुछ चेंज चाहिए इनको अपनी ज़िंदगी में। और फिर है हमारे पास लेट गो। सो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। <clears throat> सो, हो सकता है कि किसी के कंट्रोल इश्यूज़ हों। <clears throat> आई एम सो सॉरी, मेरा गला पता नहीं क्यों इतना ज़्यादा ख़राब हो रहा है आज। सो मे बी आपने लेट गो करने का सोचा या उन्होंने, बट नहीं हो पाया, नहीं हो पाया। मे बी किसी के कंट्रोल इश्यूज़ थे, उसे लेट गो थोड़ा सा करने की ज़रूरत है। आपके पर्सन इस वक्त बहुत ज़्यादा अपनी हायर सेल्फ से कनेक्ट कर रहे हैं। आप लोग भी, जैसे मैंने कहा कि ये बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल कनेक्शन है, ये कोई आम कनेक्शन नहीं है, ये कोई ऑर्डिनरी कनेक्शन नहीं है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कनेक्शन है। सो I feel के uh, ये इंसान आपको भुलाना नहीं चाहते हैं। लेट गो इन्होंने नहीं किया है, इन्होंने लेट गो किया है तो अपने कंट्रोल इश्यूज़ को किया है। ये चेंज कर रहे हैं अपने आप को, अगर कोई भी प्रॉब्लम था। सो uh, इनकी intentions क्या हैं? ये इंसान आपके साथ चलना चाहते हैं लॉन्ग टर्म। uh, ये इंसान बहुत ज़्यादा होपफुल है फ्यूचर के लिए, आगे के लिए, बट ये बहुत पेशेंट हैं। ये इंसान ये चाहते हैं कि आप इनके साथ पेशेंट रहें। इनकी intentions ये हैं कि ये स्लोली आपके साथ प्रोग्रेस करें। ये इंसान रश में नहीं, जल्दी में नहीं है, बहुत स्लोली प्रोग्रेस करना चाहते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोग्रेस करना चाहते हैं। ये इंसान बिल्कुल यूँ कह लीजिए कि रेडी नहीं है अभी, कमिटमेंट के लिए, सेटल डाउन होने के लिए, उस नेक्स्ट लेवल तक जाने के लिए जहाँ पर आप चाहते हैं कि ये जाएं, उसके लिए ये इंसान रेडी नहीं है, बट उनकी इंटेंशन है आपके साथ लॉन्ग टर्म चलने की, लेकिन बहुत पेशेंस के साथ थोड़ा इसमें इंतज़ार आपको करना पड़ेगा और पेशेंट रहना पड़ेगा। और ये टोटली आपका डिसीजन है कि आपने क्या करना है। बट जो लोग रहना चाहते हैं इस कनेक्शन में, उनके लिए गाइडेंस आ रही है कि ये इंसान चाहते हैं कि स्लोली आप लोग स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ें इस कनेक्शन में, जल्दबाजी ना करें, सोच समझ कर, एक दूसरे को जान कर अच्छी तरह, एक दूसरे को समझ कर फिर फ़ैसला लें। सो ये इंसान, इनकी ये intentions हैं कि ये सोच समझ कर फ़ैसला करें और स्लोली आपके साथ प्रोग्रेस करें स्टेप बाय स्टेप, ये जल्दी में नहीं है। सो, इसके अलावा I definitely feel कि ये ट्रू लव की वाइब्स हैं। ये इंसान आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, जेन्युइनली प्यार करते हैं और जेन्युइनली ये इंसान आपके साथ आ, इस कनेक्शन को आगे बढ़ाना चाहते हैं, आपके साथ रिश्ता रखना चाहते हैं, ताल्लुक़ रखना चाहते हैं और आपसे प्यार करते हैं बहुत ज़्यादा। लेकिन ये अपना पूरा टाइम लेना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि आप इनको अंडरस्टैंड करें, उनको थोड़ा सा टाइम दें ताकि ये सारी चीज़ों को फिगर आउट कर सकें या सॉर्ट आउट कर सकें। आ, वैसे मुझे कोई बहुत मेजर प्रॉब्लम आप लोगों के इस कनेक्शन में नज़र नहीं आ रहा है। I feel overall ये एक हेल्दी कनेक्शन है जैसा मैंने कहा, और इस कनेक्शन में बहुत पोटेंशियल है और ये कनेक्शन बहुत ज़्यादा ग्रो करेगा, बहुत ज़्यादा अबंडेंस, हैप्पीनेस आप लोगों के इस कनेक्शन में आप लोग फील करेंगे, एक्सपीरियंस करेंगे। आ, ये कनेक्शन बहुत अच्छे से प्रोग्रेस करने वाला है इन नियर फ्यूचर। सो ये मुझे आप लोगों के लिए नज़र आया है ग्रुप नंबर वन। कुछ भी आपसे रेजोनेट किया, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू यानी कि जे टू आर सेलेक्ट किया था ब्लू स्टोन के साथ यानी ब्लू डायमंड के साथ, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की ट्रू feelings और उनकी ट्रू intentions आपके लिए क्या हैं, क्या है उनका इरादा इस कनेक्शन के लिए और आपके लिए, कैसा फील करते हैं आपके लिए। सो, सबसे पहला कार्ड है हमारे पास फोर ऑफ पेंटिकल्स, फिर है हमारे पास सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, फिर है king of wands, two of swords, seven of wands, king of cups, the hierophant और फिर है हमारे पास डेथ कार्ड। सो यहाँ पर स्कॉर्पियो, टॉरस, एरीज बहुत स्ट्रॉन्ग हैं।
वैसे सारे स्टार साइंस यहाँ पर प्रेजेंट हैं, बट ये बहुत स्ट्रॉन्ग स्टार साइंस हैं। सो मैं हमेशा आपसे ये कहती हूँ कि रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच हो रही है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना है, एनर्जी पर फोकस करना है। सो इनकी ट्रू फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं? सबसे पहले तो किंग ऑफ कप्स की मैं बात करूँगी कि ये ट्रू जेन्युइन लव का कार्ड है। इनके दिल में आपके लिए ट्रू जेन्युइन लव है, इतनी सारी फीलिंग्स, इतने सारा इमोशंस हैं इनके दिल में आपके लिए, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि वो आपको ये इमोशंस दिखाते नहीं, बिकॉज ये किंग ऑफ कप्स बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं होता है। सो आई ऑल्सो फील, चाहे मेल हो या फीमेल, ये अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं करते हैं। एंड आई ऑल्सो फील कि ये एक एक बहुत स्ट्रॉन्ग इंसान है। इनकी इनकी जो पर्सनैलिटी है वो बड़ी स्ट्रॉन्ग है। ये जो फ़ैसला लेते हैं उस पर बहुत ज़्यादा कायम रहते हैं, जो कमिटमेंट करते हैं उस पर कायम रहते हैं। सो ये एक बड़े स्ट्रॉन्ग इंसान है, but when it comes to you, आपके मामले में ये इंसान बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं, लेकिन ये इंसान अपनी वो सेंसिटिव साइड शायद आपको दिखाना नहीं चाहते, किसी को नहीं दिखाना चाहते। आप यूँ कह लीजिए कि आप जैसे इनका एक सेंसिटिव स्पॉट हैं, बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी फ़ील करते हैं, अपने आप को बड़ा वीक महसूस करते हैं जब आपके बारे में सोचते हैं, और not in a bad sense. ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, बड़ा ऐसे फील होता है उन्हें कि जैसे वो बहुत कमज़ोर हो गए हैं जब आपकी बात आती है। दे रियली फील कि उन वो सरेंडर कर दें। उन्हें ये फील होता है कि यहाँ पर उन्हें सरेंडर कर देना होगा, यहाँ पर उनकी नहीं चलेगी जब वो आपके बारे में सोचते हैं, क्योंकि आपके लिए उनके दिल में इतनी फीलिंग्स और इतने इमोशंस हैं। मे बी वो अपने आप को बिल्कुल क्लोज्ड ऑफ रखना चाहते हैं, गायब हो जाना चाहते हैं आपकी ज़िंदगी से या हो चुके हैं, बट उनको ये फील होता है कि अगर कहीं से भी आप उनके सामने आ गए तो वो वो सरेंडर कर देंगे, वो रेजिस्ट नहीं कर पाएंगे आपको। आप उनके लिए बहुत इरेजिस्टिबल हैं। सो ये इंसान आपसे इन्हें बहुत लगाव है, बहुत प्यार है, लेकिन इस वक्त बहुत क्लोज्ड ऑफ दिखाई दे रहे हैं। ये इंसान इस वक्त बहुत ज़्यादा डिफेंसिव हैं, इनको थोड़ा सा डर है कि आपका रिएक्शन पता नहीं क्या होगा। मे बी आप लोग सेपरेशन में इस वजह से ये इंसान क्लोज्ड ऑफ हैं और बहुत ज़्यादा डिफेंसिव हैं, क्योंकि इनको नहीं पता कि ये आपके सवालों का क्या जवाब दें, अपने आप को इन्हें डिफेंड करना पड़ेगा। ये थोड़ा सा डर रहे हैं कि पता नहीं आपका क्या रिएक्शन होगा। आई ऑल्सो फील कि ये इंसान बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं ज़िंदगी में सक्सेसफुल होने की, बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं अपने काम के हवाले से, अपने जो भी ये कर रहे हैं अपनी लाइफ में। हो सकता है कि इनकी पब्लिक से बहुत ज़्यादा डीलिंग होती है, बहुत ज़्यादा दिन भर लोगों से इनकी डीलिंग होती है, इनका काम कोई ऐसा है कि इन्हें बहुत सारे लोगों से मिलना जुलना पड़ता है, बहुत सारे लोगों से डील करना पड़ता है। आई ऑल्सो फील कि लोग इन्हें बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं, बड़ा इन्हें पसंद करते हैं, इनकी पर्सनालिटी बड़ी चार्मिंग है।
और इनकी एक बड़ी, आप कह लें कि एक ऐसी साइड है कि जो बड़ी फ्लर्टेशियस सी है। हालांकि ये इंसान एक बहुत सीरियस, बहुत सेंसिटिव इंसान है, लेकिन एक दूसरी साइड इनकी थोड़ी सी फ्लर्टेशियस सी है, आ, बड़ी स्ट्रॉन्ग सी है, बड़ी करिज्मेटिक सी है। बट ये सारी चीज़ें जब आपके बारे में बात होती है या when it comes to you, ये इंसान बहुत डिफरेंट एक्ट करते हैं। I feel कि आपके साथ इनकी पर्सनैलिटी टोटली चेंज हो जाती है। ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग मैसेज आ रहा है कि ये इनकी दो पर्सनैलिटीज़ हैं। आई आई फील कि जैसे ये डुअल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर हो सकता है आ, कि आपके साथ इनकी पर्सनैलिटी बिल्कुल डिफरेंट है और जब ये लोगों से डील कर रहे होते हैं तो ये बिल्कुल एक डिफरेंट इंसान होते हैं। मे बी आपने ये चीज़ फील की हो या ना की हो, बट एनीवेज इस वक्त ये इंसान बड़े क्लोज्ड ऑफ नज़र आ रहे हैं। और I also feel के आपके लिए इनके दिल में ख़ास जगह है जो आज भी है अपनी जगह पर, जो कि ख़त्म नहीं हुई है। प्यार आज भी इन्हें आपसे है, नो मैटर what इस वक्त आप लोगों की क्या सिचुएशन है। बट I feel कि ये इनकी ज़िंदगी का एक ट्रांसफॉर्मेशन का पीरियड चल रहा है। I feel इनकी ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा चेंज आ रहा है और इस वजह से ये इंसान इस वक्त बहुत परेशानी में है, कन्फ्यूजन में है और कोई एक्शन लेते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं आपके लिए इस वक्त। सो ये याद रखिएगा कि एनर्जीज चेंज होती रहती हैं। <coughs> I am sorry. सो ये इस प्रेजेंट टाइम की एनर्जी है कि ये इंसान कोई एक्शन आपके लिए लेते हुए दिखाई नहीं दे रहे। एक्शन के बारे में ये बहुत कंफ्यूज्ड हैं क्योंकि इनकी ज़िंदगी में इतना ज़्यादा चेंज आ रहा है, बहुत ज़्यादा चेंज आ रहा है। अब मुझे नहीं पता कि ये चेंज क्या है, आपको पता होगा, बट ये ट्रांसफॉर्मेशन का पीरियड चल रहा है और डिफ़िकल्ट भी हो सकता है ये फ़ेज़ उनके लिए और इस वजह से ये इंसान कोई एक्शन लेते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं आपके बारे में। बट येस, फीलिंग्स हैं, प्यार है, ट्रू जेन्युइन लव है आपके लिए, बट uh, ज़िंदगी में उनकी कुछ चल रहा है जिसकी वजह से वो कोई एक्शन नहीं ले रहे। सो let's see कि आने वाले वक्त में उनकी क्या intentions हैं, क्या हो सकता है। हमारे पास है रिलीज़, सो मे बी इन्होंने आपको भुलाने की कोशिश की है। और फिर हमारे पास विजडम, और इस कनेक्शन की वजह से इनके अंदर बड़ा चेंज आया है, ये बड़े वाइज हुए हैं। I also feel कि इनके अंदर विजडम पहले भी थी और वो जो इनकी एक सेंसिटिव साइड है, एक स्पिरिचुअल साइड है, आपने वो देखी है शायद, लेकिन और लोगों के साथ जैसे मैंने कहा कि ये बिल्कुल एक डिफरेंट इंसान है। सो ये वाइज पहले भी थे लेकिन अब बहुत ज़्यादा वाइज हो गए हैं, बहुत ज़्यादा विजडम आई है इनके अंदर। I also feel कि जैसे ये आपको भुलाने की कोशिश कर रहे हैं बट कामयाब नहीं हो पा रहे because they feel कि आप उनकी ज़िंदगी में एक ब्लेसिंग रहे हैं। नंबर ट्वेंटी टू, फिर है हमारे पास time to go number 45। So maybe आप भी मूव ऑन करने का सोच रहे हैं, आपके जहन में भी ये कन्फ्यूजन है कि मुझे रुकना चाहिए या मूव ऑन करना चाहिए। रिलीज़ और टाइम टू गो से मुझे ये फील हो रहा है कि आप दोनों शायद एक दूसरे से मूव ऑन करना चाह रहे हैं, बट आप दोनों कामयाब नहीं हो पा रहे हैं। हमारे पास है नंबर 14 और इसका है केयरिंग कनेक्शंस। सो आप दोनों को एक दूसरे की परवाह है, अभी भी है, अभी भी आप दोनों एक दूसरे के बारे में सोचते हैं, प्यार करते हैं, लेकिन मूव ऑन का भी सोच रहे हैं। वॉकिंग अवे नंबर 27, किसी की एज भी हो सकती है 27। सो तीन कार्ड्स आ गए हैं वॉक अवे के, मूव ऑन के। सो मे बी आपको फील हो रहा है कि अब टाइम आ गया है वॉक अवे करने का, उनको भुलाने का, बट कभी कभार बहुत शिद्दत से याद आती है आप दोनों को एक दूसरे की। Codependency, addictions are affecting your romantic life. So यहाँ पर लिटरली एडिक्शंस भी हो सकती हैं, बट I feel कि ये जो कोडिपेंडेंसी का कार्ड है इसका बड़ा ताल्लुक डेथ कार्ड से है कि आपके पर्सन की ज़िंदगी में जो भी अटैचमेंट थी, नेगेटिव अटैचमेंट, कोडिपेंडेंसी, जो भी वो किसी पे डिपेंड कर रहे थे, वो उस कोडिपेंडेंसी को ख़त्म करना चाहते हैं। और जब वो उस कोडिपेंडेंसी को ख़त्म करेंगे तो उनकी ज़िंदगी में बड़ा चेंज आएगा और ये बड़ा मुश्किल चेंज होगा, और शायद वो उसी चेंज से गुजर रहे हैं, क्योंकि जहाँ पर पहले वो डिपेंड कर रहे थे वहाँ से नो डाउट उन्हें कोई फ़ायदा भी हो रहा था, लेकिन अब जब उन्होंने उस कोडिपेंडेंसी को ख़त्म किया है, अब जब वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट अकेले हो गए हैं अपने करियर को, अपनी ज़िंदगी को लेकर, तो उनके लिए ये बड़ा एक मुश्किल डिसीजन भी था। और अभी वो बिल्कुल अकेले हैं और ख़ुद से उन्होंने प्लान करनी है, हर चीज़ ख़ुद से अब उन्होंने करनी है, कोई उनके साथ आ, नहीं है, यानी उनको सपोर्ट करने वाला कोई नहीं है। सो, ये उनकी ज़िंदगी का एक मुश्किल डिसीजन था जो उन्होंने लिया है और वो किसी चीज़ से उन्होंने ख़ुद को आज़ाद किया है, वॉक अवे किया है इस को डिपेंडेंट एनर्जी से। और फिर है हमारे पास फॉरगिवनेस। सो ये इंसान दिल से चाहते हैं कि आप इन्हें माफ़ कर दें। इनकी intentions क्या है? I feel कि इनकी intentions आपके लिए ये हैं कि आप मूव ऑन करें, आप आगे बढ़ें अपनी ज़िंदगी में, आप कामयाब हों, आप खुश हों, आप एक ब्लेस्ड इंसान हैं, अपनी ब्लेसिंग्स को रिकग्नाइज़ करें आप। ये इंसान फ़िलहाल ये चाहते हैं कि आप ये इस, इस बात को समझें कि ये आपकी बहुत परवाह करते हैं और आपके वेल विशर हैं। इस वक्त ये इंसान कुछ भी प्लान नहीं कर रहे हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट, इस कनेक्शन के लिए, आपके लिए। प्यार बहुत है, नो डाउट, केयर भी है आपकी, लेकिन ये इंसान इस पोजीशन में नहीं है कि ये कोई एक्शन ले सकें, कुछ कर सकें आपके लिए। सो वो दिल से ये चाहते हैं कि आप उन्हें माफ़ कर दें, जो भी हुआ आप लोगों के कनेक्शन में, जैसा भी उन्होंने आपको ट्रीट किया, व्हाटसोएवर। ये इंसान आपकी फॉरगिवनेस चाहते हैं, ये इंसान चाहते हैं कि आप इनको दिल से माफ़ कर दें, हो सके तो आप इन्हें माफ़ कर दें, ज़िंदगी में आगे बढ़ें, सक्सेसफुल हों, कामयाब हों। अगर किस्मत में हुआ तो फिर कभी ना कभी ज़रूर मिलेंगे, किस्मत में हुआ तो फिर एक दूसरे के रास्ते में ज़रूर आएंगे, एक दूसरे से ज़रूर टकराएंगे, मिलेंगे।
ये इंसान इस तरह की थिंकिंग में है इस वक्त। बट ये बात फॉर श्योर है कि इनके दिल में आपके लिए बड़ा प्यार है, बहुत अच्छाई है, आपको अच्छे लफ्ज़ों में याद करते हैं। इस वक्त ज़िंदगी में उनकी चीज़ें इतनी ज़्यादा चेंज हो रही हैं, इतना कुछ चल रहा है कि वो कुछ और प्लान नहीं कर पा रहे हैं। सो राइट now ये इंसान कोशिश कर रहे हैं आपको भुलाने की, मूव ऑन करने की अपनी ज़िंदगी में, और चाहते हैं कि फ़िलहाल आप भी मूव ऑन करें। हो सकता है कि दो तीन महीने बाद या एक साल बाद कोई पॉसिबिलिटी आप लोगों के लिए बन जाए मिलने की दोबारा से, बट राइट now इस वक्त ये एक फ़ेज़ ऐसा चल रहा है कि जहाँ पर आप दोनों को अपनी अपनी ज़िंदगी पर फोकस करने की ज़रूरत है, और आपके पर्सन भी यही कर रहे हैं कि अपनी ज़िंदगी पर फोकस करें और चाह रहे हैं कि आप भी उनकी याद में ना तड़पें। वो चाहते हैं कि आप उनको याद कर कर के परेशान ना हों, बल्कि आप भी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें। ठीक है, उनके लिए फीलिंग्स आपके दिल में है, प्यार है, जो भी है वो आप रखें, लेकिन अपनी ज़िंदगी पर भी फोकस करें, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की भी कोशिश करें साथ साथ। सो, ये आप लोगों की रीडिंग थी ग्रुप नंबर टू। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि एस टू जेड सेलेक्ट किया था रेड डायमंड के साथ, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की ट्रू फीलिंग्स और intentions आपके लिए क्या हैं, वो ट्रूली कैसा फील करते हैं आपके लिए, इस कनेक्शन के लिए उनका क्या इरादा है। सो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहला कार्ड है हमारे पास जजमेंट, फिर है five of cups, nine of cups, the fool, five of wands. So double five किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, जस्टिस, पेज ऑफ पेंटिकल्स और फिर है हमारे पास नाइट ऑफ सोर्ड्स। सो यहाँ पर Libra, Pisces, Cancer, Scorpio, Aquarius, Sagittarius भी आप ऐड कर लें क्योंकि द फूल मेरे लिए सैजिटेरियस कार्ड है। वैसे तो सारे ही स्टार साइंस हैं, लेकिन मैं हमेशा आपसे ही कहती हूँ कि रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना, फोकस किया करें एनर्जी पर। सो ये इंसान ट्रूली आपके लिए कैसा फील करते हैं। एक तो मुझे थोड़ी सी इमेच्योर वाइब्स आ रही हैं, मुझे ये भी वाइब्स आ रही हैं कि आपकी फ़ाइट हुई है, आपकी बहस हुई है इनके साथ। अगर बहस नहीं हुई है, लड़ाई हुई है, या फिर आप दोनों सेम पेज पर कभी भी नहीं आए। आप दोनों का समझने का, चीज़ों को सोचने का तरीका बड़ा डिफरेंट है। पॉइंट ऑफ व्यू लाइफ के बारे में, चीज़ों के बारे में आप दोनों एक दूसरे से बहुत डिफरेंट हैं और इस हद तक डिफरेंट हैं कि उसकी वजह से आप दोनों में क्लैश आता है, एक दूसरे को समझ नहीं पाते हैं आप लोग। सो बहुत डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं। सो ये एक प्रॉब्लम इस कनेक्शन में हो सकता है।
आई फील कि ये इंसान ये महसूस करते हैं, ये फील करते हैं ट्रूली कि वो आपके लेवल पर नहीं हैं, वो उतने मच्योर नहीं हैं जितने आप हैं। I also feel कि ये इंसान इस इस वक्त, इस पॉइंट पर अपनी ज़िंदगी के आज़ाद रहना चाहते हैं एंड ऑफ़ कोर्स आपके साथ रिलेशन भी बनाना चाहते हैं, रिलेशन में भी रहना चाहते हैं, बट आज़ादी के साथ। इनको फ्रीडम बहुत ज़्यादा अपनी अज़ीज़ है। आ, ये रोक टोक इन्हें पसंद नहीं है, अपनी मर्ज़ी करते हैं हर चीज़ में। यस ऑफ कोर्स आपके लिए बड़ी फीलिंग्स हैं, आप उनकी विश फुलफिलमेंट हैं, आपसे लगाव उन्हें है, लेकिन उनके प्यार में वो गहराई, वो डेप्थ नहीं है। वो उतना डीपली सोचते नहीं हैं चीज़ों के बारे में जितना आप एक्सपेक्ट करते हैं कि वो डीपली सोचें। सो ये इंसान बहुत ज़्यादा सरफेस पर रहते हैं। I also feel कि ये इंसान, जैसा मैंने कहा कि रेडी नहीं है कमिटमेंट के लिए, सेटल डाउन होने के लिए, इन्हें पसंद नहीं है कि कोई आ, इन पर पाबंदी लगाए या इनसे कोई क्वेश्चन करे, बट स्टिल आपके साथ कनेक्शन में रहना भी चाहते हैं। सो क्लैश इस वजह से आ रहा है कि ज़ाहिर है कि किसी के साथ रिलेशनशिप में होना एक ज़िम्मेदारी होती है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है और दूसरे वाले को अपने हर फैसले में कंसिडर करना होता है। बट ये इंसान इस बात को अंडरस्टैंड अभी तक नहीं कर पा रहे हैं। स्टिल वो ये रिलेशनशिप में होते हुए समझते हैं कि वो आज़ाद हैं और वो आपको बिना बताए कुछ भी कर सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, चार चार दिन खामोश भी हो सकते हैं, चार दिन मैसेज ना करें तो आपने सवाल नहीं करना कि क्यों नहीं किया। You know, ये एक एग्जाम्पल मैंने आपको दी है। सो, इस तरह का माइंडसेट है इनका। इनका थोड़ा सा चाइल्डिश इमेच्योर माइंडसेट है, चाहे इनकी एज जो भी है, लेकिन ये इंसान आज़ाद पंछी हैं। मैं ये कहूँगी कि ये इंसान आज़ाद रहना चाहते हैं ज़िंदगी में और फ़िलहाल इनकी यही सोच है कि ये थोड़ा आज़ाद रहना चाहते हैं। सो, ये इंसान ये भी सोच रहे हैं, फ़ील करते हैं कि ये आपके साथ फेयर नहीं कर रहे हैं, इनको ऐसा नहीं करना चाहिए, इनको ये बात रियलाइज़ हो रही है। इस वक्त ये इंसान बहुत ज़्यादा सैड भी हैं, बड़ा पछतावा भी हो रहा है इन्हें अपनी किसी बात का, इन्हें अपनी मिस्टेक्स का भी अंदाज़ा हो रहा है, बट स्टिल ये इंसान अपने आप को चेंज करते हुए नज़र नहीं आ रहे। ये रियलाइज़ कर लेते हैं अपनी मिस्टेक, शायद ये आपसे माफ़ी भी मांग लेते हैं, कुछ दिनों के लिए ठीक हो जाते हैं, फिर कुछ दिनों के बाद वैसे ही हो जाते हैं जैसे पहले होते हैं। सो, इनकी अपॉलोजी का कोई फ़ायदा नहीं होता। अगर ये आपसे माफ़ी भी मांगें लेकिन वो अपने पैटर्न्स को चेंज नहीं करते, चीज़ें वैसी ही होती जाती हैं, तो फिर इसका मतलब ये होता है कि ये इंसान ट्रूली सॉरी नहीं है, ये इंसान ट्रूली शर्मिंदा नहीं है, क्योंकि ये चेंज नहीं हुए, चीज़ें वैसी ही चल रही हैं। सो ये इस तरह का थोड़ा सा इनका चाइल्डिश बिहेवियर है जो इस वक्त चल रहा है आपके साथ इनका।
But overall I do feel कि ये कोई बुरे इंसान नहीं है, इनकी इनकी सोच कोई बुरी नहीं है। uh, बस ये थोड़ा सा चीज़ों को अपनी मर्ज़ी से करने के आदी हैं, थोड़े से कम इवॉल्व्ड हैं, आप ज़्यादा इवॉल्व सोल हैं, आपने ज़्यादा लर्न किया है, आपका एक्सपीरियंस ज़्यादा है ज़िंदगी के बारे में, इनका थोड़ा सा कम है, एक्सपोजर भी, एक्सपीरियंस भी। मे बी इनकी ज़िंदगी में आ, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल नहीं थी, मे बी इनको घर में बहुत ज़्यादा पैम्पर करके रखा गया है, आ, इनको बड़ी आसानी से हर वो चीज़ मिली जिसकी इन्होंने ख्वाहिश की, और इस वजह से भी आ, थोड़ा सा इनके अंदर एक चीज़ है, थोड़ा सा आज़ाद हैं ये और थोड़े से चाइल्डिश हैं, मच्योर हैं, क्योंकि इन्होंने बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज शायद फेस नहीं की, इस वजह से शायद वो थोड़े से ऐसे हैं। सो, उनकी निस्बत आपने बहुत ज़्यादा चीज़ें ज़िंदगी में फ़ेस की हैं, एक्सपीरियंस और एक्सपोजर आपका ज़्यादा है ज़िंदगी के बारे में। सो, इस वजह से भी आप दोनों की पर्सनालिटीज़ डिफरेंट हो सकती हैं। सो लेट्स सी कि इनकी intentions क्या हैं। सो, पहला कार्ड है हमारे पास इनसिक्योरिटी। सो इनसिक्योरिटी तो इस पर लिखा हुआ है, बट इस इमेज को आज मैं पहली दफ़ा बहुत ज़्यादा गौर से देख रही हूँ और इसमें हमें एक डेविल का इमेज भी नज़र आ रहा है। सो, इससे मुझे ये फ़ील हो रहा है कि अगेन कि इनके जो थोड़े से ये एटीट्यूड है, डेविलिश तो मैं नहीं कहूँगी इसको, किसी के लिए हो भी सकता है, स्पेसिफिक है, बट ये जो इनका एटीट्यूड है ईगो वाला और जो आज़ादी वाला, फ्रीडम वाला, वो इसको भी चेंज नहीं करना चाहते और आपको भी अपने साथ रखना चाहते हैं, बट वो चेंज भी नहीं होना चाहते। सो ये एक चीज़ उनके अंदर है। बट येस, हमारे पास रिजेक्शन का कार्ड है। इनको इस बात का डर है कि आप इन्हें अब कहीं रिजेक्ट ना कर दें, इन्हें रिजेक्शन से डर लगता है। सो मे बी ये थोड़ा सा आपको आर्म्स लेंथ पर रखते हैं, थोड़ा सा डिस्टेंट रहते हैं आपसे, ऑन एंड ऑफ करते हैं, वो इस वजह से कि कहीं डीपली हर्ट ना हो जाएं, शायद ये वजह भी है एक। फिर है हमारे पास लॉयल हार्ट नंबर थर्टी फाइव, फिर है chop wood number thirteen. I also feel कि ये इंसान बहुत ज़्यादा काम पर तवज्जो नहीं देते हैं, इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है काम पर तवज्जो देने की, अपनी ज़िंदगी पर तवज्जो देने की इन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ज़िंदगी में ग्रो करने की इन्हें ज़रूरत है। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते हैं चीज़ों की, आ, काम की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते, किसी भी चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते। सो इन्हें बहुत ज़्यादा ग्रो करने की ज़रूरत है। फिर है हमारे पास फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स नंबर थर्टीन है, अटैचमेंट नंबर फाइव है। सो, हो सकता है कि इनकी कोई नेगेटिव अटैचमेंट हो किसी चीज़ से, किसी सब्सटेंस से, बट आई ऑल्सो फील कि फाइनेंशियली स्टेबल नहीं है ये इंसान, बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं अपनी फैमिली पर और लोगों पर डिपेंड करते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट इंसान नहीं। हालांकि ये बहुत आज़ाद रहना चाहते हैं, फ्रीडम है इनकी ज़िंदगी में, लेकिन ये डिपेंडेंट है when it comes to finances. Financially ये अपने घर वालों पर, अपने फादर पर, अपने फैमिली बिजनेस पर डिपेंड या तो करते हैं, बट बहुत डिपेंडेंट हैं फाइनेंशियली, इंडिपेंडेंट नहीं हैं फाइनेंशियली। सो इन्हें बहुत ज़्यादा उस एरिया में अपनी ज़िंदगी के काम करने की ज़रूरत है। फिर हमारे पास चिल्ड्रन, इससे मुझे फिर यही फ़ील हो रहा है कि ये इंसान बहुत ज़्यादा चाइल्डिश हैं, बहुत ज़्यादा इमेच्योर हैं। और इसका ये मतलब भी हो सकता है कि वो इसलिए ऐसे हैं क्योंकि चाइल्डहुड में जो उन्होंने एक्सपीरियंस किया, मे बी उनका चाइल्डहुड बहुत आसान था, या फिर उनके चाइल्डहुड में कोई ट्रॉमा था जिसकी वजह से वो आज ऐसे हैं कि ज़िम्मेदारी नहीं लेते हैं और आज़ाद सा रहते हैं। And then we have yes. So maybe आपके जहन में कोई क्वेश्चन था जिसका आंसर येस है। मे बी आपके जहन में आपने कोई फ़ैसला किया या आपके जहन में कोई आइडिया है, उसके बारे में कहा जा रहा है कि येस आपका आइडिया ठीक है, आपका फ़ैसला ठीक है, येस गो फॉर इट, इसका ये मतलब है। सो, इस वक्त आपके पर्सन की कोई इंटेंशन मुझे नज़र नहीं आ रही कुछ करने की, आगे बढ़ने की, कोई ज़िम्मेदारी लेने की। आ, अभी भी वो डिपेंडेंट नज़र आ रहे हैं और इस को डिपेंडेंसी से निकलने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। वो अपनी ज़िंदगी में मेहनत करने के लिए इस वक्त रेडी दिखाई नहीं दे रही है। एक ऐसे इंसान है जो कहते हैं कि बस खुद ब खुद हर चीज़ हो जाए और मैं बस लेटा रहूँ, या मैं बस लेटी रहूँ और बस खुद ही सब कुछ हो जाए या प्लेट में मिल जाए, कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट ना करनी पड़े। सो एफर्ट नहीं करना चाह रहे, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाह रहे। और फिर मैं ये कहूँगी कि इसका ये मतलब नहीं होता कि कोई इंसान बुरा है। हर इंसान के एक्सपीरियंसेस, उसकी अपब्रिंगिंग, उसका एटमॉस्फेयर, उसका एनवायरनमेंट, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा रोल प्ले करती हैं उसकी पर्सनालिटी को डेवलप करने में। सो ये सारी चीज़ें उनकी आपकी हर चीज़ से डिफरेंट थी और इस वजह से वो आज ऐसे इंसान हैं। और वो चेंज भी हो सकते हैं, ये कोई परमानेंट चीज़ नहीं है। ज़िंदगी में इंसान बहुत कुछ सीखता है, चेंज होता है, इवॉल्व होता है। सो ये भी हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी है, क्यों नहीं है। बट राइट नाउ ये रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहते हैं और बस ये कहते हैं जैसे ज़िंदगी गुज़र रही है बस गुजारते जाओ, अभी ठीक है, आसान है ज़िंदगी इस वक्त। सो इस तरह के माइंडसेट में नज़र आ रहे हैं। कोई इंटेंशन इनकी ख़ास नज़र नहीं आ रही, कोई इरादा, कोई प्लानिंग मुझे नज़र नहीं आ रही है इनकी तरफ से इस कनेक्शन के लिए। वैसे ही आपसे कम्युनिकेट ज़रूर करेंगे, अगर कम्युनिकेशन के बारे में आपको कंसर्न है, कम्युनिकेशन आपसे ज़रूर करेंगे। आई um, फील हमने लॉयल हार्ट की तो बात की ही नहीं। मुझे इस कार्ड को देखते हुए सिर्फ ये वाइब आ रही है कि आपने अपनी सारी लॉयल्टी, आपने अपना हंड्रेड एंड टेन परसेंट इस कनेक्शन को दे दिया। कभी कभार इतनी लॉयल्टी भी अच्छी नहीं होती है और कभी कभार इंसान को अपने और ऑप्शंस भी देखने चाहिए। I know कि ये मेरी बात आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही होगी, बट किसी के लिए ये मैसेज है कि आप थोड़ा सा ये लॉयल्टी जो है अपने ऊपर शिफ्ट करें, अपने साथ लॉयल हों और आप ये लॉयल्टी सबसे ज़्यादा डिज़र्व करते हैं। सो थोड़ा अपने ऊपर फोकस करें, अपनी ज़िंदगी के ऊपर, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने का सोचें।
और थोड़ा सा आपको अपना फोकस शिफ्ट करने की ज़रूरत है। अगर आप चाहते हैं कि इनका फोकस शिफ्ट हो, ये इंसान थोड़े से चेंज हों, बेहतर हों, कोई एफ़र्ट करें आपके लिए, तो ज़रूरी ये है कि आप अपना फोकस अपने ऊपर शिफ्ट कर लें। अगर आप उनके लिए हर चीज़ करते रहेंगे, हमेशा अवेलेबल रहेंगे, उनको चेंज होने का मौका नहीं मिलेगा। सो ये आप अपने लिए भी ठीक नहीं कर रहे और उनके लिए भी नहीं। सो अगर आप चाहते हैं कि उनकी तरफ से कोई एफ़र्ट हो, कुछ नज़र आए आपको, तो फिर आप अपने ऊपर फोकस शिफ्ट करें। और अगर आप अपने ऊपर फोकस शिफ्ट करते हैं फिर भी कोई इंसान आपकी ज़िंदगी में नहीं आता, तो फिर उस इंसान को जाने देना चाहिए, क्योंकि वो इंसान कभी भी आपके लिए ठीक था ही नहीं। इसका मतलब ये होता है। सो uh, आपको अपना फोकस अपने ऊपर शिफ्ट करना है। सो, ये इंसान फ़िलहाल, जैसा मैंने कहा कि थोड़ी चाइल्डिश इमेच्योर एनर्जी में है, अभी ये कुछ प्लान नहीं कर रहे हैं इस कनेक्शन के लिए। सो, ये आप लोगों की रीडिंग थी ग्रुप नंबर थ्री। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.